इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Kanan Naturale Activated Charcoal Powder भारतीय आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति में एक्टिवेटेड चारकोल का उपयोग दांतों की सफाई के लिए किया जाता है। यह एक्टिवेटेड चारकोल चावल की भूसी से बनाया जाता है, जो दांतों के लिए मुलायम होता है। चावल के बिना धान को धुएं की आग पर रखा जाता है, यानी कि कोई वास्तविक आग नहीं, और परिणामी लकड़ी का कोयला दांत की सफाई के लिए नमक के साथ मिलाया जाता है। यह एक्टिवेटेड चारकोल चावल की भूसी से बना होता है, जो दांतों के लिए मुलायम होता है। इसके विष अवशोषित गुणों के औषधीय और कॉस्मेटिक उपयोगों की एक विस्तृत श्रृंखला है, हालांकि कोई भी वैज्ञानिक रूप से सिद्ध नहीं है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह एक्टिवेटेड चारकोल चावल की भूसी से बना होता है, जो दांतों के लिए मुलायम होता है। दो, इसके विष अवशोषित गुणों के औषधीय और कॉस्मेटिक उपयोगों की एक विस्तृत श्रृंखला है। तीन, यह न सिर्फ दांतों को साफ और सफ़ेद बनाता है, बल्कि दांतों से जुड़ी समस्याओं से भी बचाता है। चार, विशेष रूप से पश्चिमी घाट के खेतों से प्राप्त सर्वोत्तम जड़ी बूटियों का उपयोग करके बनाया गया है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।